आई एक्सरसाइस 13.3 में क्वेस्टेन नम्मर 6 सॉल्व करते हैं पहले स्क्वेस्टेन को समझते हैं डामेंशन 5.5 सेंटीमीटर इंटू 10 सेंटीमीटर इंटू 3.5 सेंटीमीटर वाला एक क्यूब वाइड बनाने के लिए 1.75 सेंटीमीटर डामेटर और 2 mm ठीकनेस वाले कितने सिल्वर के क्वेस्ट को पिगलाना पड़ेगा आए इस क्वेस्टन का सॉल्वेशन करते हैं डामेटर ओफ सिल्वर क्वाइन इस इक्वल टू 1.75 सेंटीमीटर हैंस रेडियस इस इक्वल टू 1.75 अपॉन 2 सेंटीमीटर ठीकनेस अफ सिल्वर क्वाइन इस इक्वल टू 2 mm इस इक्वल टू 2 अपॉन 10 इस इक्वल टू 0.2 सेंटीमीटर सिल्वर क्वाइन की डामेटर क्वेशन में दू 1.75 तो रेडियस हो गया 1.75 अपॉन 2 सेंटीमीटर ठीकनेस सिल्वर क्वाइन की दू 2 mm इसे हमने सैंटीमीटर में बदल लिया तो सैंटीमीटर में 0.2 सेंटीमीटर हो गया silver coin जो होगा वो एक cylinder के shape में होगा ये कोई silver coin है ये उसका उपर का हिसा head है इस silver coin की जो thickness है वो dva 0.2 cm यही thickness उसकी height भी होगी और उसकी length भी होगी जो silver coin के upper walk का diameter है वो दियावा था 1.75 cm तो radius हो जाएगा 1.75 upon 2 cm और हम देख सकते कि silver coin एक cylinder के shape में silver coins are in the shape of cylinder let n number of coins be melted हमने coins की संख्या को n मान लिया कि n coins को melt करना पड़ेगा hence volume of cube void is equal to volume of n coins कि void की volume होगी length into breadth into height is equal to n into coin cylinder के form में है तो cylinder की volume होगी pi r square h pi r square h length into breadth into height question में दिया हुआ है 5.5 into 10 into 3.5 is equal to good void की ये dimensions question में db थी n into pi into radius हमने निकाला था 1.75 upon 2 का whole square into h thickness db थी 2 mm जो centimeter हमने change किया था तो वो हो गया था 0.2 cm 5.5 into 10 55 into 3.5 192.5 is equal to n into pi 22 upon 7 into 1.75 का square यानि 3.06 upon 4 into 0.2 that is 7 और 4 का other side भीज देंगे तो ये 192.5 के साथ multiply हो जाएगा so 192.5 into 7 into 4 is equal to n into 22 into 3.06 into 0.2 0.61 that is n is equal to 192.5 into 7 into 4 upon 22 into 0.61 that is n is equal to 192.5 into 28 5 3 9 0 upon 22 into 0.61 is equal to 400.24 hence number of coins are 400 approx